के match India vs New Zealand को हमने देखा कि किस तरह ओपनिंग जोड़ी बहुत अच्छी थी। शिखर धवन जो कि सच में डिजर्विंग प्लेयर है, जिन्हें बीसीसीआई सिलेक्ट नहीं करती है बाकी फॉर्मेट्स के लिए, उन्होंने आज फिर अच्छा प्रदर्शन किया और सेवेंटी सेवन बॉल पर सेवेंटी टू रन्स बनाए, जो कि बहुत लंबे बाद खेलने के लिए आए। सेम शुभमन गिल के साथ जो युवा हैं, उन्होंने फिफ्टी रन्स की पारी खेली और शिखर धवन का भरपूर साथ दिया, जिसके कारण टीम बहुत अच्छी पार्टनरशिप के साथ खेली। उसके बाद श्रेयस अय्यर ने तो बहुत ही अच्छी पारी खेली, वो इन फॉर्म खिलाड़ी हैं भी। और उसके बाद हमने देखा था कि ऋषभ Pant आज फिर से फेल हो गए, सूर्य कुमार यादव भी आज नहीं चल पाए। लेकिन संजू Samson, जिनके ऊपर बहुत बात चल रही है कि उन्हें टीम में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, तो अगर हम देखें विकेट कीपर के तौर पर कि ऋषभ Pant के जगह भी अगर उनको रिप्लेस करके सिर्फ Samson को आज रखा जाए, तो आज के मैच के अनुसार उन्होंने अच्छी पारी खेली थी। और वाशिंगटन सुंदर ने आज ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दिखाया, अच्छी बॉलिंग की, अच्छी batting की और बहुत फास्ट खेले वो, जिसके कारण टीम 306 रन्स बना पाई। तो अगर देखा जाए तो Team India की बैटिंग लाइनअप बहुत अच्छी थी, अगर मेन खिलाड़ी नहीं थे फिर भी, लेकिन 306 के बावजूद Team India हार गई। इससे हम लोग एक चीज़ कह सकते हैं कि Team India की बॉलिंग सच में ख़राब है, क्योंकि पिछले बार हमने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी देखा कि टीम ने target बहुत अच्छा दिया लेकिन बॉलिंग फेल हो गई। सेम आज हमने देखे, हमने देखा कि विलियमसन और टॉम लेथम मैच को 88 पे 3 से लेके 309 तक ले गए और Team India एक भी विकेट नहीं ले पाई। शिखर धवन, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर और जितने खिलाड़ी थे, ये सारे खिलाड़ी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किए, बहुत अच्छी batting की और एक अच्छा फ्यूचर दिखा सकते हैं कि इन्हें हम टीम में रख सकते हैं। लेकिन बॉलिंग बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि वाशिंगटन सुंदर ने टेन ओवर्स फोर्टी टू रन्स दिए और उनसे, उन्होंने सबसे अच्छा बॉलिंग की, लेकिन बाकियों ने अच्छी बॉलिंग नहीं की। ना शार्दुल ठाकुर ने अच्छी बॉलिंग की, अर्शदीप सिंह जो बहुत अच्छे बॉलर हैं उन्होंने नहीं अच्छी बॉलिंग की, बहुत रन्स दिए। युजवेंद्र चहल जिन पे हम लोग बात कर रहे थे, उन्होंने भी अच्छी बॉलिंग नहीं की। और उमरान मलिक जो आज पहला वनडे अपना खेल रहे थे, उन्होंने पहले छः ओवर्स अच्छे किए, उसके बाद वो भी बहुत रन्स दे दिए, भले उन्होंने दो विकेट भी लिए थे। और शार्दुल ठाकुर, अर्शदीप सिंह, चहल और उमरान मलिक, इनके अलावा केवल वाशिंगटन सुंदर अच्छी बॉलिंग की है। तो इससे एक चीज़ तो हम बता सकते हैं कि टीम की बॉलिंग अच्छी नहीं है। अगर टीम में भुवनेश्वर या शमी या बुमराह, ये जडेजा, ये लोग नहीं रहे तो टीम बहुत स्लो, बहुत ख़राब खेलती है। तो ये एक समस्या की बात है कि Team India के पास या तो फास्ट बॉलर्स हैं तो वो अच्छे बॉलिंग नहीं करते, और अगर अच्छी बॉलिंग करने वाले हैं तो वो फास्ट बॉलर्स नहीं है, स्पिनर्स हैं लेकिन उन्हें मौका नहीं मिलता है, और अगर लिया, लिया जाता है तो वो अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करते। तो Team India की बॉलिंग बहुत ही सोचने वाली बात है, बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि 306 का target को बनाने के बाद 307 के target को टीम डिफेंड कर लेती है। ये साफ-साफ पता चलता है कि बॉलिंग टीम की गलती थी। सो इस पे आपकी क्या राय है, ज़रूर बताएं।